ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी का मेरी भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, सावन मास का महीना बड़ा ही पवित्र महीना होता है। देवाधिदेव महादेव के प्रिय मास सावन में इस बार बहुत ही अच्छे योग बन रहे हैं। इस बार सावन का महीना बेहद ही खास रहने वाला है। दरअसल इस बार सावन में ग्रह नक्षत्रों का कई अद्भुत सहयोग बन रहा है, जो इस सावन को बेहद ही खास बना रहे हैं। करीब बहत्तर साल बाद इस अद्भुत सहयोग सावन में देखने को मिल रहा है। बहुत ही अच्छा शुभ सहयोग, जो करीबन कई राशि वालों के लिए बेहद ही शुभ रहने वाले हैं। उस दिन प्रीति योग, आयुष्मान योग के साथ सर्वार्थ सिद्धि योग का भी संगम हो रहा है। इसके अलावा सावन महीने की शुरुआत सोमवार को और समापन भी सोमवार को हो रहा है, जिसे ज्योतिष के अनुसार महा अद्भुत सहयोग माना जाता है। ऐसे में भगवान शिव के साथ माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए सावन का महीना बेहद ही खास और शुभ रहने वाला है। सावन के महीने में कई राशियाँ हैं जो बेहद ही भाग्यशाली रहेंगी। इस बार सावन के महीने में आप बेहद ही प्रभावशाली उपाय कर सकते हैं। इससे ग्रह नक्षत्रों की स्थिति बहुत ही अच्छी रहेगी। योग तो अच्छे बनी रहें, आपके जीवन में हर प्रकार का सुख और वैभव आएगा। पुत्र प्राप्ति होगी, धन प्राप्ति होगी, शीघ्र शादी के योग बनेंगे और जो भी अड़चन परेशानी आ रही हैं, सारी अड़चन और परेशानी आपकी दूर होंगी। सावन के महीने में प्रतिदिन पीपल वृक्ष के नीचे और बेल के वृक्ष के नीचे दीपक जला के परिक्रमा करें। प्रतिदिन भगवान शिव का अभिषेक करें। अभिषेक में आप दूध, पंचामृत और गन्ने का रस, अनार का रस, ये चीज़ें शामिल कर सकते हैं। इनसे आप भगवान का अभिषेक करें और प्रतिदिन भगवान का गंगा जल से अभिषेक तो करना ही करना है। भगवान को कई चीज़ प्रिय है, जैसे भस्म, बेलपत्र, रुद्राक्ष, धतूरा, धतूरे के फल, साथ ही पुष्प, आग के पुष्प और खीर का प्रसाद, ये भगवान को सभी बेहद ही प्रिय है। तो ये चीज़ें भगवान को जरूर समर्पित करें। माता लक्ष्मी जी के सामने महिलाएं रात को दीपक जलाएं और खीर का प्रसाद माता लक्ष्मी जी के सामने गुरुवार के दिन जरूर समर्पित करें। इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। भगवान शिव और माता पार्वती के सामने, माता लक्ष्मी के सामने प्रतिदिन दीपक जलाएं। पीपल वृक्ष और बेल के वृक्ष के नीचे और मंदिर के मेन दरवाजे पर दीपक जलाएं। इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। मेष राशि, वृषभ राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, तुला राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि, मीन राशि, ये राशियां हैं जो इस बार सावन के महीने में बहुत ही शुभ रहने वाली हैं।